Hello everyone, welcome to all India students community. मैं all India students community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक बहुत ही बर्निंग न्यूज़ आप लोगों को मिल ही चुकी होगी कि UP में योगी सरकार ने एस्मा लागू कर दिया है। अब ये क्या है एस्मा, इसके तहत क्यों जो है सरकारी कर्मचारियों को जेल जाना पड़ सकता है और बिना वारंट के गिरफ्तारी हो सकती है, क्या होता है एस्मा और क्यों योगी सरकार ने इसको लागू किया है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं एस्मा, जिसको बोला जाता है essential services maintenance act, 1966 का एक एक्ट था जिसको पारित किया गया 1966 में और ये लागू हुआ 1968 में। 1968 में एस्मा लागू हुआ था, essential services maintenance act. इसके तहत क्या होता है, आवश्यक अनुरक्षण अधिनियम 1966 था ये। इसके तहत क्या होता है कि अगर कोई भी लोक कर्मचारी जब ये लागू कर दिया जाता है, जैसे कि कोई भी लोक सेवाएं हुई, प्राधिकरण, निगम, जितनी भी सेवाएं हैं सरकार के अंडर में आती है, जब ये लागू हो जाता है उसके बाद अगर कोई भी सरकारी कर्मचारी हड़ताल पर जाता है तो वो जेल में जाएगा बिना वारंट के। इसको लागू होने के बाद कोई भी सरकारी कर्मचारी हड़ताल नहीं कर सकता, उसको अपनी ड्यूटी टाइम से करनी होती, क्योंकि यहां पर गवर्नमेंट नहीं चाहती कि जो सिचुएशन चल रही है उसमें कोई बाधा बने, तो इसलिए एस्मा को लागू किया गया। अब अब क्यों लागू किया गया, इससे पिछले साल भी लागू किया गया था और योगी सरकार ने आने वाले छह महीनों के लिए इसको फिर से लागू कर दिया गया है, क्योंकि आपने देखा होगा जब से कोरोना का सेकेंड वेव स्टार्ट हुआ, उत्तर प्रदेश के अंदर भी स्थिति थोड़ी नाजुक बनी हुई है और उस स्थिति से निपटने के लिए योगी सरकार ने आने वाले छह महीनों के लिए एस्मा को लागू कर दिया है। अब एस्मा के तहत जितनी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, जैसे कि बस सर्विस वगैरह हो गया, उनका कोई भी कर्मचारी उनमें उन डिपार्टमेंट में काम करने वाले हड़ताल पर नहीं जा सकते। स्पेशली जैसे जितनी भी हेल्थ सर्विसेज हैं, डॉक्टर्स, नर्स, हॉस्पिटल्स वगैरह, कोई भी काम का बहाना लेकर इधर उधर नहीं जा सकते, हड़ताल नहीं कर सकते। अगर वो ऐसा करते हैं तो उनको सीधा जेल जाना पड़ेगा, वो भी बिना वारंट के, और उनका जॉब भी जा सकता है। तो ये है एस्मा जिसको योगी सरकार ने आने वाले छह महीनों के लिए लागू कर दिया है। अगर कोई इसको फॉलो नहीं करता है तो उसको जेल जाना पड़ सकता है और ये अधिकतम छह महीनों के लिए ही लागू किया जाता है। एस्मा ये हमारे संविधान की सातवीं अनुसूची में आपको मिलेगा, मतलब सातवीं अनुसूची के अंदर जो विषय है आपने देखा होगा, स्टेट लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है और यूनियन लिस्ट है। उसमें ये कॉन्करेंट लिस्ट का जो है विषय है जिस पर स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट कोई भी कानून बना सकता है। अब इसको लागू किया गया यूपी गवर्नमेंट के अंदर, तो ये है एस्मा। आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा। कोरोना की वजह से जो स्थिति इस समय है उससे निपटने के लिए एस्मा को लागू किया गया है और राज्यपाल राज्यपाल ने भी इसकी मंजूरी दे दी है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और टॉपिक समझ में आया हो कि एस्मा होता क्या है, इस ये किस एक्ट के तहत पारित किया गया, कब ये लागू हुआ, संविधान की किस अनुसूची में आता है और उस अनुसूची में कौन इस पर कानून बना सकता है, कितने महीनों के लिए लागू किया जाता है, इसके अंदर आने वाली सेवाएं कौन सी हैं, essential services, तो वो सारी चीजें अगर आपको क्लियर हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो लगा कैसा जल्दी से, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैंने कल भी बताया था अब जो भी बर्निंग इश्यूज होंगे current affairs के वो भी हम यहां पर कवर किया करेंगे। Thank you, जय हिंद, जय Bharat, take care, love you और बाय बाय। ध्यान रखिए, खुश रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you.